Hi guys, MM medicine knowledge channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको Lver Zime Syrup के बारे में बताऊंगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, Lver Zime Syrup कई इंग्रेडिएंट्स से बना हुआ है, जिसमें भृंगराज 400 एम जी, सरपुंखा 400 एम जी, रोहित्य की छाल 400 एम जी, अर्जुना छाल 400 एम जी, अश्वगंधा 300 एम जी, चिरायता 300 एम जी, कालमेघ 200 एम जी, मकोई 200 एम जी, वैविंदंग 200 एम जी, पित्तपापड़ा 200 एम जी, भूई आंवला 200 एम जी, दारू हल्दी 100 एम जी, पुदीना 100 एम जी, तुलसी 100 एम जी, कसनी 100 एम जी, गिलोय 100 एम जी, अरहर 100 एम जी, बहेड़ा 100 एम जी, आंवला 100 एम जी, कुटकी 100 एम जी, चित्रक मूल 100 एम जी, इच 10 एम एल से बना हुआ है। और ये दवाई जैसे कि आप देख सकते हैं Hindustan Ayurveda and medical research company द्वारा बनाया गया है और अस्ट्रो लैब्स लिमिटेड कंपनी द्वारा मार्केटिंग किया गया है। और इस दवाई की कीमत एक सौ पच्चीस रुपये पर पीस है। सो गाइस, इस दवाई का प्रयोग मुख्य रूप से लीवर में कोई भी परेशानी हो उसके इलाज में किया जाता है। और इसके अलावा लीवर और स्प्लीन की कार्य क्षमता को बढ़ाने, भूख को बढ़ाने, भोजन को पचाने, शराब के सेवन से लीवर को होने वाले नुकसान की भरपाई, फैटी लीवर, लीवर डैमेज होना, पीलिया के इलाज, वजन को बढ़ाने और वायरल हेपेटाइटिस के इलाज में भी इस दवाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो गाइस, इस दवाई के कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स देखने को नहीं मिलते। सो गाइस, इस दवाई को लेने से पहले कुछ सावधानी बरतनी चाहिए। ये दवाई बच्चों के पहुंच से दूर रखें और ये ठंडी और अंधेरे जगह में रखें। और गर्भवती महिलाएं और स्तनपान करवाने वाली महिलाएं इस दवाई को लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। सो गाइस, डोज के बारे में बात करें तो Lver Zime Syrup बच्चे को जिसकी उम्र एक साल से तीन साल तक के बच्चे को ढाई एम एल दिन में दो बार और चार साल से ग्यारह साल तक के बच्चे को पाँच एम एल दिन में दो बार और एडल्ट पेशेंट को दस एम एल दिन में दो बार दे सकते हैं खाना खाने के बाद। और ध्यान रहे, ये दवाई डॉक्टर के परमिशन के बिना बच्चों को ना दे। सो गाइस, आपको इन्फॉर्मेशन कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दीजिए। धन्यवाद।